Hello and welcome to AD Education. मैं हूं अमित दीक्षित और आप इस समय देख रहे हैं nios dled video lecture series। इस विडियो लेक्चर सीरीज़ में nios dled syllabus के हर टॉपिक को पढ़ाया जा रहा है, तो इससे पहले के सभी लेक्चर्स आप ज़रूर देखें। इसी वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहां पर आप क्लिक करके पहले के सारे लेक्चर्स देख सकते हैं और साथ-साथ में आप असाइनमेंट के क्वेश्चंस के आंसर, उनके प्रश्नों के उत्तर भी जान सकते हैं। नीचे लिंक दी हुई है और एग्जाम के पर्पज़ से जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उनकी भी लिंक नीचे मिल जाएगी। तो विवरण आप ज़रूर देखें, एग्जाम जो डिस्क्रिप्शन है वो आप ज़रूर देखें। आज हम लेक्चर में आगे बढ़ेंगे और कवर करेंगे कोर्स 502 ब्लॉक 3 इकाई 11 का, यूनिट 11 का 11.4.1 टॉपिक अधिगम प्रक्रिया में आईसीटी का उपकरण, आईसीटी का एकीकरण, माफ़ कीजिएगा। तो यहाँ पर इंटीग्रेशन ऑफ आईसीटी के बारे में बात की जा रही है। इससे पहले के लेक्चर्स में हमने थोड़ा सा समझा था इसके बारे में। तो आईसीटी उपकरण यानी कि इंफॉर्मेशन, कम्युनिकेशन और टेक्नोलॉजी, जो भी उपकरण यूज़ होते हैं, टेक्नोलॉजी का उपयोग जो शिक्षा में हो रहा है उसके बारे में बात की गई है। कक्षा में इसमें बताया गया है कि कक्षा में आईसीटी का एकीकरण के कई मॉडल होते हैं, यानी एक मॉडल फॉलो किया जाता है। आपकी सहायता हेतु बहुत से इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइन मॉडल में कक्षा में आईसीटी के एकीकरण हेतु उपलब्ध होते हैं। यानी कि आईसीटी की जो टेक्नोलॉजी है, जो उपकरण है, जो टूल्स हैं, उनका उपयोग करने के लिए कुछ मॉडल्स, एक तरह से एक स्ट्रक्चर फॉलो किया जाता है, वो यहाँ बताए गए हैं। पहला बताया गया है असुरे मॉडल। तो असुरे मॉडल्स में, मॉडल में बताया गया है कुछ स्टेप्स। पहले शिक्षार्थी का विश्लेषण होता है इसमें। दूसरा बताया गया है उद्देश्य बताए जाते हैं, यानी कि सबसे पहले शिक्षार्थी का एनालाइजेशन किया जाएगा, कैसा है, क्या ज़रूरतें हैं। उद्देश्य उसके हिसाब से निर्मित किए जाएंगे कि क्या उद्देश्य हमको प्राप्त करने हैं, उसके अनुसार शिक्षण के माध्यम से, सिखाने के माध्यम से, पढ़ाई के माध्यम से कौन-कौन सी विधियां। अगला पॉइंट है विधि, मीडिया और सामग्री का चुनाव। तो अब कौन-कौन सी विधि इस्तेमाल करनी होंगी पढ़ाने के लिए, सिखाने के लिए, कौन-कौन से साधनों का इस्तेमाल करना होगा, कौन सी सामग्री का इस्तेमाल करना होगा। उसके बाद अधिगम सहभागिता की आवश्यकता पॉइंट है, यानी कि कितना पार्टिसिपेशन चाहिए रहेगा विद्यार्थियों का सीखने की प्रक्रिया में और शिक्षकों का क्या पार्टिसिपेशन, क्या रोल रहेगा। उसके बाद मूल्यांकन और पुनरावृत्ति यानी कि एवेल्युएशन, और किस तरह से उसको दोबारा किया जाएगा, कि जो सिखाने की चीज़ को, प्रवृत्ति को दोबारा से रिपीट किया जाएगा। तो ये इसमें मॉडल में, असुरे मॉडल में कुछ स्टेप्स बताई गई हैं। आगे बताया गया है I care model. I care model में बताया गया है पहले इंट्रोडक्शन होगा, उसके बाद कनेक्ट किया जाएगा, कौन-कौन सी चीज़ें जुड़ती हैं, किन-किन चीज़ों से क्या-क्या सिखाने के लिए क्या-क्या आवश्यकता की चीज़ें जुड़ सकती हैं, उसके हिसाब से उनसे जोड़ते हुए क्रियाकलाप होंगे, एक्टिविटी होंगी, कौन-कौन सी एक्टिविटी करानी है। उसके बाद क्या उनका रिफ्लेक्शन आना है, यानी कि क्या प्रदर्शन होता है विद्यार्थियों का, क्या उससे आउटपुट निकल के आता है, क्या रिजल्ट आता है। उसके बाद उसका विस्तार यानी एक्सटेंड के बारे में बात की गई कि उसके अनुसार जो भी विस्तार करना होगा उसका एक मॉडल। तो इस तरह से ये दो मॉडल बताए गए हैं यहाँ पर।
ये मॉडल शिक्षण अधिगम में विभिन्न आईसीटी संसाधन और उपकरणों के समावेश में निर्देश प्रदान करते हैं। तो यहाँ पर इनके ज़रिए ये कोशिश की जाती है कि कहाँ पर ये समझ ली जाए कि कहाँ पर हम आईसीटी के जो उपकरण हैं, जो टेक्नोलॉजी है, जो सेवाएँ हैं, उनका उपयोग करें जिससे कि पढ़ाने में और शिक्षण की जो प्रक्रिया है वो बहुत बेहतर बने। इस पर शिक्षक डिज़ाइनर को सोचने और स्पष्ट करने हेतु पूरी तरह प्रोत्साहित नहीं करते हैं, यानी कि इसमें वैसे ही जो जो इन मॉडल्स में उपकरण वैसे ही उपयोग किए जाते हैं जैसा कि उनको बनाया गया है। इसमें शिक्षक इनमें कोई बदलाव नहीं कर सकता है। हम आईसीटी एकीकरण के योजना डिज़ाइन करने के लिए एक व्यवस्थित मॉडल, एक सिस्टमेटिक मॉडल को समझते हैं कि क्या सिस्टमेटिक मॉडल रहेगा। यह व्यवस्थित मॉडल यह व्यवस्थित है क्योंकि इसमें एक तार्किक क्रम है, यानी कि एक लॉजिकल फ्लो होता है, यानी कि ऊपर से नीचे तक एक लॉजिक फॉलो किया जाता है, एक तर्क फॉलो किया जाता है इसमें, और एक सीधे क्रम में होता है, यानी कि लीनियर मैनर में, यानी ऊपर से नीचे की तरफ ये चलता है एक मॉडल के थ्रू, यानी कि ये बताया गया है कि किस तरह से आईसीटी का उपयोग शिक्षण पद्धतियों में एक मॉडल के तहत किया जाता है। अब पहला पॉइंट है समस्या समाधान, समस्या कथन। तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट का मतलब है कि व्यवस्थित मॉडल में एक समस्या के कथन से प्रारंभ होता है जो पाठ में दिए गए मुख्य समस्याओं या मुद्दों का वर्णन करता है। इसके संबंध में एक उदाहरण दिया गया कि मान लीजिए आप एक पाठ पढ़ा रहे हैं ऊर्जा, और पाठ में समस्या है भारत में भविष्य में ऊर्जा का संरक्षण कैसे हो सकता है, ये एक समस्या है, एक प्रॉब्लम है उसमें। तो इसमें हमें ये सोचना होगा कि जो आईसीटी उपकरण है उनको कैसे जोड़ा जाए, उनके माध्यम से कैसे शिक्षण कराया जाए इस चीज़ को सिखाने के लिए, ताकि विद्यार्थी वास्तविक अनुभव के जरिए इन चीज़ों को सीख सकें। तो कौन सी ऐसे उपकरण हैं, वो कोई वीडियो हो सकता है, ऑडियो हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो किन चीज़ों के माध्यम से क्या चीज़ें रहेंगी जिनके माध्यम से विद्यार्थियों को सिखाया जाए, वो वास्तविक रूप से इनको सीख सकें। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद दूसरा है अधिगम उद्देश्य। तो इसमें अधिगम उद्देश्य में ये डिसाइड करना कि जैसे कि आप इस D.el.ed के सिलेबस में भी देख रहे हैं कि शुरुआत में अधिगम उद्देश्य दिए रहते हैं। अधिगम उद्देश्य का मतलब है कि हम इस यूनिट के ज़रिए, इस इकाई के ज़रिए, इस पार्ट के ज़रिए क्या सीखने वाले हैं अगर हम इसको पूरा कर लेते हैं। तो इसमें यही बताया गया है कि अधिगम उद्देश्य में आप ये डिसाइड करते हैं कि क्या आप उसको प्रतिफल आपको मिलने वाले हैं। आप अधिगम उद्देश्यों को A B C D model के आधार पर लिख सकते हैं, जिसमें ए है ऑडियंस, बी है बिहेवियर, सी है कंडीशन और डी है मात्रा। तो क्या ऑडियंस है, कौन इसको देखने वाले हैं, कौन क्या व्यवहार से सीखेंगे, क्या कंडीशन है या क्या स्थितियाँ इनमें करनी होंगी सीखने के लिए, और क्या इसकी मात्रा रहेगी। तो एक मॉडल बताया गया है, इसको आप एज इट इज़ याद रख लें, इसकी डिटेल में ना जाएं, कोई आवश्यकता नहीं है। और इसमें बताया गया है अधिगम उद्देश्य पाठ के अंत में प्रारंभिक विद्यार्थी इस चीज़ों में समर्थ होते हैं, जैसे कि वो जो ऊर्जा का मैंने एग्जाम्पल दिया था कि ऊर्जा का पाठ आपको पढ़ना है, तो भारत में ऊर्जा की वर्तमान स्थिति का मौखिक वर्णन करने में सक्षम होंगे। इससे संरक्षण के उपाय और मस्तिष्क महकमा हंड्रेड परसेंट सही के साथ, यानी कि ये बताया गया कि जब हम इसका उपयोग करेंगे तो इसके ज़रिए जो ऊर्जा का पार्ट जो मैंने आपको पहले के पॉइंट में बताया, तो उससे ये चीज़ें सीख पाएंगे। तो उद्देश्य डिसाइड करना सब दूसरे पॉइंट में।
आवश्यक सामग्री को समझना कि क्या क्या ऐसी तकनीक, क्या क्या चीज़ें रहेंगी जो उनको सिखाने में मदद करेंगी, कौन से मॉडल हो सकते हैं, वो सॉफ्टवेयर हो सकते हैं, कोई वेब बेस्ड रिसोर्सेज यानी कि इंटरनेट से संबंधित या ऐसे रिसोर्सेज हो सकते हैं, वॉइस चैट हो सकती है, चर्चा या फोरम के लिए ऐसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती है या ग्रुप हो सकते हैं, कॉन्सेप्ट मैटिंग मैपिंग है, कई तरह के टूल्स हैं, मल्टीमीडिया ऑथरिंग टूल्स। ये नाम है, ये टेक्निकल नाम है, इनको आप ऐसे इट याद करें, बस ये समझें कि इसमें ये टेक्निक की क्या आवश्यकता रहेगी किन किन चीज़ों की, वो जानना कि क्या आवश्यक तकनीक का उपयोग हमको करना होगा इसको कंप्लीट करने के लिए। अगला पॉइंट है तकनीक के उपकरण के मूल उपयोग के मूल कारण क्या है। तकनीक के उपयोग केवल इसलिए नहीं करना चाहिए आपको कि वह उपलब्ध है, बल्कि ये समझना चाहिए कि उसको कहाँ बेहतर तरीके से उपयोग किया जा सकता है, जिससे कि हमारा जो आ, सिखाने का मेन उद्देश्य है विद्यार्थियों को वो निकल कर आ सकते। केवल टेक्नोलॉजी का उपयोग करना ही नहीं है, कितना बेहतर उसका रिजल्ट निकल रहा है ये ज़रूरी है। तो इसमें कुछ चीज़ें बताई गई हैं, जैसे पाठ के लिए इसकी आवश्यकता क्यों है ये जानें आप, तकनीक क्यों अधिक मूल्यों को प्रदान करती है ये जानें, तकनीक शिक्षण में किस प्रकार सहायता करती है इसको जानना आपको आवश्यक है। और इसके अतिरिक्त
तकनीक के लिए, तकनीक के उपयोग के लिए, टेक्नोलॉजी के उपयोग के लिए कुछ कारण हैं।
ऐसी चीज़ें रहेंगी जो जानना होंगी, जैसे कि उच्च अभिप्रेरणा इससे मिलती है, निर्देश क्षमताएँ बढ़ती हैं, विद्यार्थियों को डेटा को समझने में, जांचने में मदद मिलती है, नए नए चीज़ों को और निर्देशन को समझने में सहायता मिलती है, शिक्षण और विद्यार्थियों के ज्ञान में संरचना होती है। आगे पॉइंट बताया गया है क्रियान्वयन हेतु। क्रियान्वयन हेतु यानी कि बेसिकली ये बताया गया है इसमें कि कौन सी तकनीक की आवश्यकता है, क्यों आपको निश्चित करना है, प्रभावी और सार्थक रूप से चुनी गई तकनीक को पाठ के अधिगम में किस प्रकार शामिल करना है, क्योंकि कई पाठों को, शीर्षकों को मिलाकर एक पाठ बनता है। तो आईसीटी का एकीकरण कई तरह से प्रत्येक पाठ और प्रत्येक विवरण से अलग दिया जाना चाहिए। तो इसके संबंध में निम्नलिखित उत्तरों की आवश्यकता होगी। तो इसमें यह बताया गया है कि जो भी क्रियान्वयन किया जा रहा है उनको किस तरह से प्रभावी रूप से किया जा सके, जिससे कि वो शामिल हो सके पढ़ाई की चीज़ों में और पाठ्यक्रम में और बेहतर रिजल्ट दे सकें। तो क्रियान्वयन हेतु क्या क्या आप करेंगे उसके लिए। और निम्नलिखित प्रश्न रहेंगे, आईसीटी आधारित कौन से संसाधन हैं जिनका उपयोग किया जाएगा, चाहे वो सीडी हो, चाहे वेब हो, चाहे वेबसाइट हो या कोई और चीज़ें हों। इसके अलावा विभिन्न स्थितियाँ जिनमें आईसीटी आधारित संसाधनों का उपयोग कैसे किया जाएगा इनको समझना, जैसे प्रयोगशाला, जहाँ प्रत्येक विद्यार्थी कंप्यूटर पर प्रयोग करेगा, या आदि प्रयोगशाला जहाँ पर दो विद्यार्थी एक कंप्यूटर पर बैठेंगे, तो अरेंजमेंट समझना कि क्या आवश्यकता रहेगी इस उपयोग की, इन संसाधनों का उपयोग क्यों किया जाना है ये इस चीज़ को क्लैरिफाई कीजिए। पाठ के दौरान विद्यार्थी कौन से क्रियाकलाप करेगा ये भी आप क्लियर कर लें क्रियान्वयन के समय। अगला पॉइंट है इसमें मीमांसा करना और आगे के लिए सुझाव। अब मीमांसा का मतलब है रिफ्लेक्शन, एक योजना तब तक अच्छी नहीं होती जब तक कि इसे क्रियान्वित ना किया जाए, वो सही सिद्ध ना हो। तो योजना बनाने की प्रक्रिया प्राय बहुत अभाव और प्रतिबंधों प्रतिबंधों का इसमें सामना करना पड़ता है। योजना बनाते समय चुनाव और जो भी हम सेलेक्ट करते हैं, जो भी तरीके चुनते हैं, आईसीटी एकीकरण के पाठ के संचालन के बाद आईसीटीकरण के अनुभवों पर विचार करने की आवश्यकता है। यानी कि जो एकीकरण किया गया है, जिन चीज़ों को आईसीटी के जिन उपकरणों को उपयोग करने के लिए सोचा गया है, वो विचार प्रयुक्त तकनीक कितनी सही है, क्या कमियाँ हैं, क्या अच्छाइयाँ हैं, इनका एक एनालाइजेशन करना। तो इसके अतिरिक्त आप सुझाव दे सकते हैं कि अन्य शिक्षक किस प्रकार विभिन्न संदर्भों में विभिन्न विद्यार्थी समूह के लिए पाठों का उपयोग कर सकते हैं। इन सब सुझावों से जो वैकल्पिक तकनीक है, यानी कि जो अल्टरनेटिव टेक्नोलॉजी है, जो सिखाने की विधियाँ हैं, शिक्षण विधियाँ हैं, या कौन सी एक्टिविटी हैं, क्रियाकलाप हैं, आईसीटी के एकीकरण को सुधारने हेतु उसमें तरीके शामिल होते हैं। तो एक शिक्षक को एकीकरण योजना पर विचार करने में सहायता हेतु कुछ बिंदु दिए गए हैं। तो एकीकरण का एक एनालाइजेशन करना है कि जो कर रहे हैं उससे रिजल्ट कैसा आ रहा है, क्या सही है, क्या कमियां हैं, उनको एनालाइज करके चीज़ें करनी चाहिए, उनमें सुधार करना चाहिए। तो कुछ पॉइंट समझ लें आप इसके संबंध में कि आपको क्या ध्यान रखने होंगे। प्रकरण में शामिल सभी प्रश्नों के उत्तर दे दिए गए हैं, यानी कि जो भी टॉपिक लिया गया है उसका सभी आंसर दे दिए गए हैं आईसीटी के उपयोग से। अधिगम उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु क्या क्रियाकलाप की योजना बना दी गई है, तो एक्टिविटीज़ की पहले से योजना बनाई गई है या नहीं बनाई गई है जो हम सिखाना चाहते हैं उसके संबंध में। क्या तकनीकी निर्देशनात्मक प्रक्रिया में सहायता करती है, तो तकनीक वाकई में सहायता कर रही है जो हम सिखा रहे हैं, जो टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं वो वाकई उस दिशा में काम करेगी या नहीं, ये समझना। क्या तकनीक उपयोग करने के कारण स्पष्ट हैं, यानी कि आप पूरी तरह से क्लियर हैं कि जो हम टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं, जो भी आईसीटी के उपकरण इस्तेमाल कर रहे हैं वो सही हैं। इसके बाद क्या क्रियान्वयन की प्रक्रिया और अधिक सुधार किया जा सकता है, तो इसमें जो हमारे उद्देश्य है उसके हिसाब से क्या बेहतर रिजल्ट आ रहा है, अगर नहीं आ रहा है तो उनमें क्या सुधार किया जा सकता है। क्या विद्यार्थी आकलन की विधियाँ वैध हैं, सिंपल पॉइंट है। क्या हम हम प्रकरण में आईसीटी के प्रयोग को आगे कैसे सुधार सकते हैं, तो यानी कि अगर रिजल्ट आपको सही नहीं मिल रहे हैं उन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, तो क्या कमियां हैं, उनको क्या सुधार किए जा सकते हैं, कैसे किए जा सकते हैं, इसका भी आप शिक्षक होने के नाते आपको जानना ज़रूरी है। तो ये एक चीज़ है कि आप समझें कि टेक्नोलॉजी का उपयोग करते समय, तो ये छः पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंटली बताए गए हैं, ये आपको समझना ज़रूरी है, सभी इंपॉर्टेंट है आईसीटी के प्रयोग में। तो इस लेक्चर में हम बस यहीं रुकेंगे और आगे कवर करेंगे हमारे नेक्स्ट टॉपिक में लेक्चर्स को, आगे के टॉपिक को। तो तब तक आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और घंटी के आइकन को दबाइए हर लेक्चर पहले पाने के लिए।